आज हम एक नए टोपिक पर स्टड़ी करने वाले हैं and the name of this topic is picture composition हमारी exam में picture composition से related एक question आता है जिसको हमें करना पड़ता है और इस में हमें सबसे पहले एक picture दिवी होती है ये picture जो है वो कुछ इस तरह की होती है और उपर एक title दिया हुआ होता है कि नीचे दी गई activity को आप पढ़िये और उसकी according कुछ लिखिये तो आप इन pictures को आपने देखा होगा कि यहाँ पर road पर एक गाड़ी जो है वो खड़ी है एक बच्चा सड़क पार करना है और इस तरह पर एक बच्ची सड़क पार करके जा रही है यह दोनों अपने school जा रहे हैं तो अब हमें यहाँ पर यह देखना है कि इसको इस पर हम एक पूरी तरीके से picture वो कैसे अपनी बात कहें तो आगे बढ़ते हैं अपन और इसमें ध्यान दढ़ना यह है कि इसको निश्चित वर्ड्स में ही लिखना है तो अब हम इस पर काम कैसे करेंगे और इसको कैसे समझेंगे तो इसको इस वीडियो में बताया जाएगा मैं आपका साथी तर्वाकान शर्मा इस पूरे वीडियो में आपको इसके बारे में बताऊंगा आपका हमारी चैनल नौलिजदारी पर स्वागत है तो आईए आगे बढ़ते हैं सबसे पहले आपको पिक्चर दिखा दी गई है फिर ये एक इंस्ट्रक्शन आपके लिए लिखी हुई आएगी राइट ए पैरग्राफ पिक्चर कमपोजिशन यूजिंग दे डिटेल्स गिवन बिलोग आपको ये लिख करके और पिक्चर दिखाई जाएगी अब आपको लिखना है लिखने से पहले कुछ रूल्स हैं जिनको आप फोलो करेंगे सबसे पहले आप इसे एक टाइटल देंगे फिर इसके स्मॉल और इजी सेंटेजिश बनाएंगे जिसे की सभी को समझ में आएगे तो आईए अब हम शुरू करते हैं सबसे पहले हमारा टाइटल क्या होगा हमारा टाइटल होगा यह पोलो ट्राफिक सिब्लंस यह हमारा टाइटल होगा अब इसमें एक एक करके अपल आगे बढ़ते हैं तो चलिए शुरुवाद करते हैं हमारा फर्स्सेंटेंस यह होगा गिवज्व विज्वर गैइटल उस तो फोलो लुव्ट रेफिक रूट सेक्ड सेंटेंस है इसमेंस जो वाइटल है नेक्स्सेंटेंस है रेद लाइट नीसंस पॉप 6. Sapphire light means ready to go 7. Green light means move ahead 8. It is safer to move when the traffic light is green 9. Next sentence in big cities you can see black and white strips across the roads these are called zebra crossing if there is this zebra crossing always use it to go across the road it is safer to walk on it इस तरीके से हमारे sentences हमारे सामने बन करके तयार है जब हम इन sentences को अलग-अलग लिख लिए हैं हमने एक्जाम में हम कैसे लिखेंगे एक्जाम में लिखने का तरीक है कुछ अलग होगा सबसे पहले टाइटल दिया फॉलोव टर्फिक रूज फिर इन सभी sentences को हम एक परग्राफ में लिखेंगे कुछ इस तरीके से चलिए मैं आपके लिए इस परग्राफ को पढ़ देता हूँ कुछ आपके लिए दॉआ ओ कर्फिक रून सबस्तरू आपके लिए लीच लिए लिए मैंस शोग सफर रिए मैंस रादिकर रिए गो cross the roads these are called zebra crossing if there is this zebra crossing always use it to go across the road it is safer to walk on it तो यह हमारा picture composition पर एक paragraph पूरा होता है आगे भी हम कुछ pictures को लेकर के आप से discuss करेंगे तब तक हमारे वीडियो में आप बने रहें आपका बहुत बहुत धन्यवाद thank you for your watching निश्चित रूप से आपको हमारे वीडियो पसंदाया होगा इसी के अलाज पर आप अपनी exam के पैयारी continue करते रहें thank you